ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। क्या आपको पता है कि आपका हर सपना कुछ ना कुछ ज़रूर कहता है? आजकल लोगों को बहुत ज़्यादा सपने आते हैं। कोई sapne me shivling देखता है तो कोई ये देखता है कि हमको सांप ने काट लिया, तो कोई ये भी देखता है कि हम सुबह सुबह उठ के या फिर रात में मंदिर जा रहे हैं। अगर ऐसा कुछ भी सपना आपका है तो ये वीडियो आपके लिए है। पूज्य गुरु जी की एक किताब है, वहाँ से मैंने इस चीज़ को देखा है और आपको समझाने की मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ। समझिएगा बहुत ही ध्यान से। लेकिन उससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, आवाज़ जो भी लोग मेरी पहली बार सुन रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। देखो, इस चीज़ को गुरुजी ने अपनी कथा में तो नहीं बताया, लेकिन उनकी एक हस्तलिखित किताब है जो सीहोर में मिलती है, वो मैं गया था तो मैं लेके आया, तो उसमें मैंने पढ़ा है, वही मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। कम से कम कुछ ना कुछ तो बीस पच्चीस आपको सपने ज़रूर बताऊँगा कि जो बहुत ज़्यादा कॉमन है, लोगों को आते हैं। ठीक है, पहले सपने की हम लोग बात करते हैं कि अगर आप सपने में ये देखते हैं कि आप कोई अनाज को भर रहे हो किसी झोले में, किसी बोरे में, तो उसका मतलब होता है कि आपको धन लाभ हो रहा है। ठीक है, अगर आप कोई अनाज भर रहे हो सपने में तो इसका मतलब आपको धन लाभ हो रहा है। दूसरा, अगर सपने में आप किसी को मरा हुआ देख रहे हो, कि अगर आपके घर का कोई इंसान है या फिर कोई थर्ड पर्सन है जो कोई मरा हुआ है, मतलब कि जिंदा है लेकिन आपने सपने में देखा कि वो इंसान मर गया, इसका मतलब क्या होता है कि उस इंसान की जो ज-, मतलब जीवन काल होगा वो दीर्घ आयु होगा, उसकी एज और ज़्यादा बढ़ जाएगी। ये मतलब होता है अगर आप किसी को मरा हुआ व्यक्ति आप देख लेते हैं। ठीक है, दो चीज़ें समझ में आ गई। तीसरी चीज़ हम लोग बात कर लेते हैं, बहुत सारे लोग ये देखते हैं कि वो बहुत बड़ी बड़ी बिल्डिंगों को देख रहे हैं सपने में, कि उनकी बहुत बड़ी बड़ी बिल्डिंगें हैं, बहुत बड़ी बड़ी हैं। इसका मतलब क्या होता है कि उनको लाभ होने वाला है। अगर आप बड़ी बड़ी इमारतों को देखते हैं इसका मतलब आपको लाभ होने वाला है। तीन हो गया। चौथे की हम लोग बात कर रहे हैं, अगर कोई ये देखता है कि मैं बहुत ऊंचाई से गिर रहा हूँ या फिर गिर रही हूँ, इसका मतलब होता है कि आपकी इज्जत घटने वाली है। आप अपना मान सम्मान व्यवहार बचा के चलें, आपकी इज्जत घटने वाली है अगर आप किसी ऊंचाई से गिर रहे हो, इसका ये मतलब होता है। ठीक है, पांचवें सपने की हम लोग बात करें कि अगर आपको ये सपना आता है कि आपको कुत्ते ने काट लिया, सपना ऐसा, ऐसा भी तो आता है कि हमें कुत्ते ने काट लिया, तो इसका मतलब क्या होता है कि शत्रु का भय, यानी कि कोई आपका दुश्मन है वो आपको हाल ही हाल में डरा सकता है, धमका सकता है, इसका मतलब ये होता है। ठीक है, पांच चीज़ें आई। छठवीं चीज़ की हम लोग बात कर लेते हैं कि अगर सपने में आप कोई चित्र देखते हैं, कोई भी चित्र देखते हैं, चाहे वो जैसा भी चित्र हो, इसका मतलब होता है कि आपको कुछ ना कुछ लाभ होने वाला है। ठीक, छः हो गया। सातवें की हम लोग बात करने वाले हैं जो सबसे ज़्यादा कॉमन होती है, बहुत ज़्यादा लोग देखते हैं कि वो बादल देखते हैं ना, सप-, सपने में क्या देखते हैं, वो बादल देख रहे हैं कि बादलों में चल रहे हैं, सब सोए हुए हैं ज़मीन पे और वो बादल देख रहे हैं। तो बादल देखने से भी क्या होता है, धन लाभ की हमें संकेत मिलना शुरू होते हैं जो भी हम बादल देखते हैं। ठीक है, सात चीज़ों में थोड़ा जल्दी जल्दी चल रहा हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा सपने हैं। ठीक है, आठ की हम लोग बात करते हैं। अगर आप ये देख रहे हो कि मकान गिर रहा है, मकान से आप गिर नहीं रहे हो, मकान ही गिर रहा है, तो मकान गिरने का मतलब होता है कि आपकी तरक्की बहुत जल्दी होने वाली है। ठीक, नौवें सपने की हम लोग बात करते हैं कि अगर आप पेड़ काट रहे हो, सपने में अगर आप पेड़ को काट रहे हो तो इसका मतलब होता है कि आपको कुछ ना कुछ नुकसान ज़रूर होने वाला है। ठीक, नौ सपने की हमने बात कर ली है। दसवां सपना जो हमारा होता है कि बहुत सारे लोग ये भी देखते हैं कि वो शराब पी रहे हैं, कभी नहीं पिया उन्होंने लाइफ में शराब, लेकिन फिर भी वो क्या कर रहे हैं, शराब को पी रहे हैं। तो इसका मतलब क्या होता है कि उनको बहुत जल्दी कुछ ना कुछ कष्ट ज़रूर आने वाला है। ठीक, ग्यारहवें सपने, अगर आप सपने में रोटी खाता हुआ अपने आप को देख रहे हैं कि आप सो गए हुए हैं लेकिन फिर भी आप क्या है सपने में रोटी खा रहे हैं, इसका मतलब कुछ ना कुछ गुड न्यूज़, कुछ ना कुछ खुशखबरी आपको मिलने वाली है। बारहवें सपने की हम लोग बात करते हैं। बारहवां सपना है कि अगर आप बारिश होता हुआ देख रहे हैं, सपने में आप क्या देख रहे हैं कि बारिश हो रही है, तो किसी न किसी चिंता का विषय आपके जीवन में आने वाला है, उससे आप सावधान हो जाएं। बारह हो गया। तेरहवें सपने की हम लोग आगे बढ़ते हैं। जो तेरहवां सपना है बहुत ज़्यादा कॉमन, बहुत ज़्यादा कॉमन, लोग कहते हैं भैया हम सपने में देखें कि हमको किसी सांप ने काट लिया। तो अगर आप सांप के काटने वाले उपा, मतलब सांप को काटा हुआ कोई सपना देखते हैं, इसका मतलब आपके जीवन में कुछ ना कुछ दुख ज़रूर आने वाला है, इसका कुछ ना कुछ निवारण आपको ज़रूर कर लेना चाहिए। मंदिर जाकर के एक शमी पत्र महादेव के shivling पे चढ़ा करके श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए एक लोटा जल समर्पित कर दिया करिए, अगर आप ऐसा कोई सपना देखते हैं तो। ठीक है, चौदहवें सपने की हम लोग बात करते हैं। जो चौथा सपना हमारा है, बहुत लोग ये भी देखते हैं कि भैया हमने जलती हुई आग को उठा लिया, जलती हुई आग को उठा लिया, तो उसका मतलब क्या होता है, ये भी आपके जीवन में कुछ ना कुछ कष्ट ज़रूर आएगा। ठीक है, आग को उठाना और आग को देखने में अंतर है। अगर आप आग को उठा रहे हैं अपने हाथों से, इसका मतलब आपको कष्ट होगा, लेकिन अगर आप किसी आग को देख रहे हो, सिर्फ देख रहे हो, उसको ना छू रहे हो ना कुछ कर रहे हो, इसका मतलब आपको धन लाभ बहुत जल्दी होने वाला है। ठीक है, चलें आगे हम लोग बढ़ रहे हैं सोलहवें सपने की तरफ। अगर आपको ऐसा सपना आ रहा है कि सपने में आप बहुत ज़्यादा चीख रहे हो, बहुत ज़्यादा चीख रहे हो, अचानक से चीख रहे हो, सपने में ही चीख रहे हो, रियलिटी में नहीं, सपने में चीख रहे हो, इसका मतलब कि आपके जीवन में सच में कोई संकट आ रहा है। आपको एक लोटा शुद्ध जल महादेव के shivling पे चढ़ा के उसका आचमन कर लेना चाहिए, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए। ठीक है, सत्रहवें सपने की हम लोग बात करते हैं। सत्रहवां सपना है, बहुत लोग ये देखते हैं कि भैया हमको क्या हुआ, किसी सफ़ेद सांप ने काटा। सफ़ेद सांप, नॉर्मल सांप नहीं, अगर नॉर्मल सांप आपको काटता है तो उसका मतलब होता है दुख आ रहा है आपके जीवन में, लेकिन अगर सफ़ेद सांप ने आपको काट लिया है तो इसका मतलब होता है कि आपको धन लाभ होने वाला है। ठीक है, सफ़ेद सांप काटेगा तो धन लाभ होगा। अठारहवां सपना, तो एटीन सपना हमारा जो है कि बहुत लोग ये भी देखते हैं कि वो पानी में डूब रहे हैं। सपने में क्या देख रहे हैं कि वो वो खुद है क्या, कहीं गए हैं घूमने फिरने या फिर कहीं पे हैं और वो अचानक पानी में डूबने लगे, इसका भी मतलब होता है कष्ट पाना। तो इस अगर ऐसा कोई सपना आता है तो आपको महादेव के shivling पे जाके एक लोटा जल ज़रूर समर्पित करना चाहिए समी पत्र के साथ। ठीक, चलो उन्नीस सपने की हम लोग बात करते हैं। जो उन्नीसवां सपना है, बहुत सारे लोग क्या देखते हैं कि वो बागीचा देखते हैं। जो भी लोग बहुत ज़्यादा शौकीन होते हैं बगीचे वगैरह के, तो बगीचा अगर आप देखते हैं तो अगर आपकी कोई कर्ज की समस्या होगी तो बहुत जल्दी आप उससे निवारण पा जाएंगे अगर आप सपने में बगीचा देखते हैं तो। ठीक है, बीसवां सपना, बीसवां सपना है कि अगर हम कोई चीज़ मतलब कह सकते हैं कि अगर कोई व्यक्ति मरा हुआ है और रोता हुआ देख रहे हैं, मृत्यु व्यक्ति को रोता हुआ अगर आप देखते हैं तो उसका मतलब होता है कि आपकी तरक्की होने वाली। वो व्यक्ति मर गया है लेकिन फिर भी वो इंसान रो रहा है, इसका मतलब कि उसके जीवन में तरक्की होने वाली है। इक्कीसवां सपना हमारा है कि अगर हम सपने में ये देखते हैं कि हमने जहर खा लिया, क्या देखते हैं कि हमने जहर खा लिया, इसका मतलब ये चिंता का विषय है, आपका इस, आपको इसका निवारण बहुत जल्दी कर लेना चाहिए। इक्कीस हो गया। बाईसवें सपने की हम लोग बात करते हैं आगे। ये भी लोग देखते हैं कि उनका जो भी कोई शरीर है ना, शरीर में वो क्या कर रहे हैं, तेल की मालिश कर रहे हैं। सपने में ऐसे भी आते हैं सपने कि वो शरीर में मालिश कर रहे हैं तेल की, इससे भी क्या होता है, धन लाभ हमें देखने को ज़रूर मिलता है। ठीक है, तेईसवां हम लोग बात करते हैं है। ठीक है, चौबीसवां सपना हमारा है कि अगर आपको सोना यानी कि गोल्ड कहीं पड़ा हुआ मिल जाता है सपने में तो इसका मतलब कि आपके जीवन में परेशानी आ सकती है, हमें इसका निवारण ज़रूर कर लेना चाहिए। चौबीस सपने की हमने बात कर ली। पच्चीसवां और आखिरी सपना हमारे आज के इस वीडियो का कि अगर आप कुएं में गिरता हुआ देखते हो अपने आप को, कि आप कुएं में गिर रहे हो, किसी नदी में गिर रहे हो, तो इसका मतलब ये भी परेशानी का विषय है। आपको महादेव के shivling पे जाके एक शमी पत्र के साथ श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते हुए एक लोटा जल ज़रूर समर्पित करना चाहिए। पच्चीस सपने की बात आज हम लोगों ने इस वीडियो में की है, जो कि किताब में लिखी हुई थी, वही चीज़ मैंने आपको यहाँ पर बताई है। ठीक है, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा। एक चीज़ आपको और बता दूं, किसी भी सपने से घबराया मत करिए। एक चीज़ का ध्यान रखा करिए, जो भी चीज़ दिन में आप ज़्यादा देखोगे, जैसे आप मान लेते हैं कि कोई भी चीज़ देखते हो दिन में, मान लेते हैं कोई सीरियल आप दिन में देखते हो ज़्यादा मात्रा में, तो क्या होगा उससे कि पूरी रात जो आपको सपने आएंगे, कहीं ना कहीं एक ना दो बार आपको सीरियल ज़रूर देखने को मिलेगा। तो दिन में अपने आप को पॉजिटिव रखें, अच्छी अच्छी चीज़ों को देखें। कोशिश किया करिए कि दिन में अगर आप फ़ोन ज़्यादा यूज़ करते हैं तो कम से कम एक घंटे कोई ना कोई कॉमेडी शो ज़रूर देखें, अपने आप को खुश रखें, फालतू की चीज़ों फालतू की चीज़ों से बचना ख़त्म करें। और जो भी चीज़ें अगर आपको लगती हैं कि चीज़ें ख़राब हैं तो उस चीज़ों को बिल्कुल त्याग दीजिए। अच्छी अच्छी चीज़ों को फ़ोन में देखा करिए और अपना विचार पॉजिटिव रखेंगे तो कभी भी कोई भी सपना आपके जीवन में नहीं आएगा। और अगर कोई सपना आता है तो सुबह स्नान करके महादेव के shivling पास जाया करिए, एक या दो शमी पत्र ले जा करके महादेव के shivling के ठीक ऊपर समर्पित करके श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का स्मरण करते और वही जल का आचमन कर लिया करिए। आपका जो भी सपना होगा ये सब खत्म हो जाएगा। ठीक है, मैंने कोशिश की है आपको बहुत अच्छा समझाने की। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए। कुछ पूछना हो, नहीं समझ में आया, नीचे कमेंट में पूछें। आवाज़ जो भी लोग मेरी पहली बार सुन रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।